नमस्कार पेरेंट्स आज बहुत दिनों बाद मुक्का मिला है आपसे रूबरू होने का बात बड़ी ही इंपॉर्टन्ट है मुझे यह जानकारी मिली है कि बहुत सारे बच्चे स्कूल के बाद शाम को ट्यूशन पे जाते हैं और उसमें शायद बड़ी क्लासिस के बच्चे शामिल हैं रक्षा 6 से उपर के मेरी आपसे पहले भी दर्खवास थी आज भी एक रिक्वेस्ट है टूशन नाम की किसी भी चीज की कोई जरूरत नहीं है और education system में इसकी कोई जगा नहीं होने चाहिए especially जहां तक बाद school की पढ़ाई की है इसमें टूशन का कोई रोल नहीं है आप बच्चों को बाहर जाने से रोकिए क्योंकि आपको यह नहीं बता कि बच्चे बाहर जाने के नाम पे क्या कर रहे हैं, कहां जा रहे हैं किसी भी tuition center का हम कोई भरोसा नहीं कर सकते क्योंकि वो publicly accountable institution नहीं होता school एक comprehensive place है, schools सदियों से जाने जाते हैं अपनी education की level के लिए मैं आपको यह बात कहना चाता हूँ कि अगर बच्चे ने school में अच्छे तरीके से पढ़ाई करीए, 6 गंटे वो रहा है और उसके बाद उसी चीज की अगर वो घर पे जाके revision करेगा, जो कि बहुत जलूरी है, self study करेगा तो उसका पढ़ाई का कोटा पूरा हो जाएगा और उसे कुछ करने की जूरती नहीं है जो chapter school में, class में teacher ने पढ़ाया है, बच्चा उसे घर पे जाके खुद पढ़े, revise करे जो भी उसके doubts से उनको वो लिखे, notes बनाए अपने, इतना काफी है एक दिन की पढ़ाई के लिए और इसी को ही पढ़ाई कहते हैं, school में पढ़ना, फिर उसके बाद tuition पे जाना, फिर आके ठक के सो जाना या बड़ी मुश्कल से homework पूरा करना, ये खाली पढ़ाई नहीं है, जब तक बच्चा स्कूल में पढ़ाई हुए content को खुद से बैठ के revise नहीं करेगा, खुद से बैठ के पढ़ेगा नहीं, तब तक वो पढ़ाई मुकमल नहीं होती है मेरी आप सबसे ये विंती है, tuition के नाम पे समय की बरबादी, पैसों की बरबादी और मेहनत की बरबादी बंद करें वही समय, वही मेहनत बच्चा घर बैठ के खुद पढ़े, अपने आप पढ़े, उसे किसी और पढ़ाने वाले की जरूरत नहीं है हम स्कूल में इतना उसे पढ़ा के भेजते हैं, कि वह खुद बैठ के पढ़ सके कोई difficulty है, वो होएगी भी, उसी के लिए तो खुद पढ़ना है, कि difficulty पता चले क्या difficulty है और अगले दिन क्लास में बच्चा उस difficulty को टीचर से बात करें, टीचर से पूछें और टीचर उसका solution प्रवाइड करें Parents, बार-बार आप से मैं ये बिंती करता हूँ, tuition के नाम पे आप समय की और पैसों की बरबादी बंद करें बच्चों को tuition भेजने से रोकें, अब हाफिरली exam आने वाले हैं, कहीं फिर से एक भेड चालना शुरू हो जाए, बच्चे को tuition center पे भेजने की, कुछ नहीं होगा वहाँ पे, कोई पढ़ाय बढ़ाई नहीं होती है वहाँ पढ़ाय स्कूल में होती है, और बच्चा घर ब